अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम अपने pack n play को रिव्यू करेंगे। हम इसको पिछले एक साल से यूज़ कर रहे हैं और इसको लेने से पहले हम बहुत ज़्यादा कंफ्यूज थे कि हम pack n play लें या अपने बच्चे के लिए क्रिब लें। अगर आप पेरेंट्स बनने वाले हैं या न्यू पेरेंट्स हैं और आप भी इसी कन्फ्यूजन से गुजर रहे हैं तो हम आज की वीडियो में कोशिश करेंगे कि आपके बहुत सारे सवालों के जवाब दे सकें और आपकी कन्फ्यूजन को कम कर सकें। सो लेट्स गो. तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि हमने अपने बच्चे के लिए pack n play को क्यों प्रेफर किया ओवर अ क्रिब। तो सबसे इम्पॉर्टेंट वजह थी हमारा बजट। हमें बहुत ज़्यादा ओवर स्पेंड नहीं करना था। वुडन क्रिब्स जो है वो थोड़ी एक्सपेंसिव होती हैं, थोड़ी बल्की होती हैं। एज you can see ये इतना बल्की नहीं है, this is very light weight और ये कम जगह लेता है। कॉट्स यूजुअली बड़े होते हैं, क्रिब्स बड़े होते हैं और वो थोड़े परमानेंट सोल्यूशन होते हैं। ये थोड़ा टेम्प्रेरी है, आप इसको मूव अराउंड कर सकते हैं। अगर आपको कमरे में नहीं रखना, आप इसको लाउंज में ले जा सकते हैं, आप जो है वो उसको किचन में रख सकते हैं वाइल you are working. और ये बड़ा वर्सेटाइल है, इसमें आपका बच्चा सो भी सकता है और इसको as a play pen use कर सकता है, उसमें खेल सकता है। आप इसमें अपने बच्चे का डायपर चेंज कर सकते हैं because इसमें ये रिमूवेबल चेंजिंग टेबल है। आप सोने से पहले इस चेंजिंग टेबल को नीचे भी कर सकते हैं, मैं दिखा देती हूँ। और ये डिटैच भी हो जाती है यहाँ से। तो अगर आप इसको सिर्फ as a play pen use करना चाह रहे हैं और चेंजिंग टेबल का टाइम ख़त्म हो गया तो आप इसको यहाँ से निकाल भी सकते हैं। इस चेंजिंग टेबल में कुछ पॉकेट्स भी हैं, एज you can see यहाँ पे। आप इसमें बच्चे के अपने डायपर्स रख सकते हैं, रैश क्रीम्स वगैरह, वाइप्स, जो भी आपको रखना है आप रख सकते हैं। मैं इसको पर्सनली इस तरह यूज़ करती हूँ कि मैं उसका एक चेंज ऑफ क्लोथ्स यहाँ पे रख लेती हूँ रात के लिए। तो रात में अगर उसके कपड़े गंदे हो जाएँ तो यहाँ से निकाल के चेंज करा दिया। Because मैं डायपर्स वाइपर्स इसमें इसलिए नहीं रखती because I use a diaper caddy, तो मुझे इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन चेंजिंग टेबल I feel बहुत हमारे काम आया है। हमने अलग से चेंजिंग टेबल फिर नहीं लिया because हमारे इस pack n play में चेंजिंग टेबल इंक्लूडेड था। तो हमें हमने इसको बहुत ज़्यादा यूज़ किया है, हम अभी तक इसको यूज़ कर रहे हैं और इनफैक्ट हमें इसकी इतनी ज़्यादा आदत हो गई है कि अब हम अपने बच्चे का डायपर कहीं और नहीं चेंज कर सकते। तो हम इस पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हैं और बहुत ज़्यादा इसको यूज़ करते हैं। सो टू समराइज़, हमने चेंजिंग स्टेशन, प्ले पेन और बच्चे का कॉट अलग से लेने के बजाय एक 3 in 1 versatile सा pack n play ले लिया। तो इस pack n play का जो सबसे इम्पॉर्टेंट और बहुत ज़बरदस्त फीचर है वो ये है कि ये पोर्टेबल है और आप इसको फोल्ड करके बड़े आराम से इसके साथ ट्रैवल कर सकते हैं। ये इस छोटे से बैग में आता है और इतना बड़ा playpen आप सोच रहे होंगे कि कैसे इस बैग में फिट आ जाता है, तो यही इसकी क्वालिटी है, ठीक है। तो आप इसको फोल्ड करके you can carry it around while you are travelling.
या अगर आपका टाइम पूरा हो गया बच्चे का, बच्चा इससे बाहर आ गया है और आप इसको पैक करके कहीं स्टोर करना चाह रहे हैं तो you can easily do that as well. अच्छा, इसके अलावा ये इसके साथ एक मस्कीटो नेट भी आता है। तो let's say आप ट्रैवल कर रहे हैं और आपको पता नहीं है कि वहाँ कैसा एनवायरनमेंट होगा, मच्छर वगैरह होंगे या कीड़े मकोड़े होंगे, तो आप इसको अपने साथ कैरी करें और इसको अपने बच्चे के कॉट के ऊपर लगा सकते हैं। इसके बाद ये इसमें दो लेवल्स हैं बच्चे के सोने के लिए। एक ये लेवल है, इसमें थोड़ा न्यू बॉर्न से लेकर पाँच छः महीने तक का बच्चा जो है वो बहुत आराम से सो सकता है। तो जब आपका बच्चा उस वेट लिमिट से बाहर आ जाए तो आप इसको रिमूव कर सकते हैं और नीचे वाले लेवल पे अपने बच्चे को सुला सकते हैं। तो ये आप इसको यहाँ से बड़े आराम से डिटैच कर सकते हैं। अच्छा, इसके ऊपर ये एक बेस है, ये फोम की थोड़ी फर्म सी जो है वो बेस है। ऊपर इसके हल्का सा सॉफ्ट सा फोम है और नीचे एक फर्म सी बेस है। तो ये आपके बच्चे की बैक के सपोर्ट के लिए बहुत अच्छा है। ठीक है, तो मैं इसको यहाँ हटा देती हूँ। जब आपका बच्चा वेट लिमिट क्रॉस कर जाए और आप उसको नीचे वाले लेवल में शिफ्ट करना चाह रहे हैं तो आप इसको पूरे हटा सकते हैं, बेस को भी हटा सकते हैं और फिर इस बेस के साथ इस बेस को आप नीचे फिक्स कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं इसको हटा देती हूँ। तो ये जो बेस है, this is not enough. आपको ऑब्वियसली कोई बच्चे के सोने के लिए कोई मैट्रेस चाहिए होगा, तो please invest in a good firm mattress ताकि आपके बच्चे की बैक जो है वो ख़राब ना हो, उसको सही सपोर्ट मिले। तो हमने ये एक नॉर्मल सा baby cot के लिए जो मैट्रेस होता है वो लिया है और वो हम इस पर यहाँ पे रख देते हैं। मेक श्योर करें कि आप इस पर फिटेड बेडशीट लगाएं ताकि बच्चा सफोकेट ना हो और सडन इन्फेंट डेथ का जो ख़तरा है वो ना हो। अच्छा, इसकी क्योंकि मैं बात कर रही हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये मैश का बिल्कुल बना हुआ है इसकी sides, which again is very good to prevent sudden infant death, because ये बड़ा अच्छा इसमें से एयर फ्लो होता है और खुदा न खास्ता सफोकेशन के चांसेस जो हैं वो बहुत कम हैं। तो इसका साइज़ मैं आपको बता देती हूँ, ये दो बाय चार फुट का pack n play है। ये हमने ज़ुबैदा से लिया था, बैम्बीज़ का ये pack n play है, लेकिन मुझे इससे बहुत ज़्यादा मिलते जुलते पैक एंड प्लेज नज़र आए हैं Daraz पे, तो मैं उनकी लिंक्स जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, तो आपको जो भी पसंद आए फिर आप वहाँ से ले सकते हैं। ठीक है, एक चीज़ मैं यहाँ पे मेंशन कर दूँ, जो पहला वाला लेवल था उस पर क्योंकि बच्चा जब सो रहा होता है तो वो काफ़ी छोटा होता है, तो अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा आपसे बहुत ज़्यादा करीब हो और आप बिल्कुल उसको बेड से अटैच करना चाह रहे हैं तो आप इसको यहाँ से पकड़कर नीचे कर सकते हैं, तो ये पूरा हाफ जो है वो नीचे आ जाता है और आप इसको बेड से यूँ मिला सकते हैं।
तो आपका बच्चा सेफ भी रहेगा, आपके करीब भी रहेगा और गिरने का ख़तरा भी नहीं होगा। मैं अभी नीचे करके इसको इसलिए नहीं दिखा सकती because ये टूट गया है, लेकिन द गुड थिंग इज़ कि ये तब टूटा है जब हमारा बच्चा इस स्टेज से बाहर आ गया था। अगेन टॉकिंग अबाउट ये लेवल और ये कैसे टूट गया, तो इसकी build quality again is not very great. तो हम क्वालिटी की क्योंकि बात कर रहे हैं तो आप ये देख सकते हैं ये तो टूटा हुआ ही है। इसके अलावा इसकी ज़िप भी जो है वो टूट गई है। इसको हमने हार्डली एक या दो दफ़ा ही खोला होगा, लेकिन ये बहुत जल्दी टूट गई है। इसके अलावा जो इसकी बैक की ज़िप है ये भी बहुत जल्दी टूट गई थी। और इसका जो पहला वाला लेवल का जो बेस थी ये भी कोई बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं थी, और अगर आपने इसमें थोड़ा बड़ा बच्चा डाल दिया और वो एक साइड पर उसका सारा वेट हो गया तो ये फट सकता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो क्वालिटी इसकी बहुत अच्छी नहीं है और हम क्वालिटी से सेटिस्फाइड नहीं हैं, लेकिन आ, जो हमारा मेन <laughs> मकसद था इसमें हमारा बच्चा सो सकता है, तो वो ये मकसद पूरा कर रहा है। और थोड़े बहुत जो हमारे काम होते हैं उसमें बच्चे को डाल के सुपरवाइज लेकिन हम वो काम निपटा लेते हैं। मेक श्योर करें कि आप अपने बच्चे को इसमें बहुत देर तक अनसुपरवाइज ना छोड़ें, बिकॉज़ अगर आपका बच्चा खड़ा होने लगा है या शरारती बच्चा है तो उसको फलांग के इसमें से गिर सकता है। तो आप अनसुपरवाइज अपने बच्चे को इसमें ना छोड़ें और कोशिश करें कि जब आप इसको प्ले पेन में अपने बच्चे को डालें खेलने के लिए तो आप उससे करीब हों या वो आपकी नज़रों के सामने हों। सो टू समराइज़, इसकी quality is not that great. और अगर आपके घर में दो चार बच्चे हैं और आप जो है वो ज़्यादा बच्चों के लिए इसको यूज़ करना चाह रहे हैं तो आई डोंट थिंक कि ये काफ़ी अर्सा जो है वो सर्वाइव कर सकेगा, बिकॉज़ ये एक साल में आपने देखा है इसकी ज़िप भी टूट गई और इसका साइड से वो नीचे करने वाला भी टूट गया है। तो वी डोंट नो कि ये Uh, कितना जुल्म जो है वो बर्दाश्त कर सकता है। But I am only talking about our experience. तो हमारे एक्सपीरियंस में जो ये बैम्बीज़ का pack n play है उसकी बिल्ड क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है, but I don't know about Tinnies या ग्राको या और भी अगर कोई ब्रांड्स हैं, मुझे उनकी क्वालिटी का नहीं पता। तो प्लीज़ आप अपनी रिसर्च करें, अपने दोस्तों से सबसे पूछ के फिर आप जो है वो इसमें इन्वेस्ट करें। इसकी एक साइड पे ये व्हील्स हैं और दूसरी साइड प्लेन लेग्स हैं। आप इसको बड़े आराम से मूव अराउंड कर सकते हैं घर में, अपने कमरे से बाहर ले जा सकते हैं, कहीं भी आपको इसको रखना है तो आप इसको बड़े आराम से मूव कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पे देख रहे होंगे ये दो स्टैंड्स हैं दोनों साइड्स पे। जब आप इनको इस तरह कर देते हैं तो आप अपने बेबी को इसमें रॉक भी कर सकते हैं। अब इसकी रॉकिंग की बात कर ले तो आई फील ये बहुत ज़्यादा रॉक करता है, तो बड़े बच्चे के लिए तो शायद ये ठीक हो, बट न्यू बॉर्न या छोटे बच्चे के लिए ये तो बिल्कुल भी ठीक नहीं था, बल्कि वो उसमें ज़्यादा ही झूल रहा होता था। तो हमने इसको हार्डली शायद एक दफ़ा या दो दफ़ा यूज़ किया होगा। तो ये वाला फ़ीचर हमें इतना कोई ख़ास पसंद नहीं आया। ये आपके बच्चे के प्ले पेन की एंट्रेंस है।
आप बच्चे को ज़ाहिर है ऊपर से ख़ुद उठा सकते हैं, लेकिन लेट्स से बच्चा ख़ुद बाहर आना चाह रहा है तो वो इस एंट्रेंस और एग्ज़िट को यूज़ कर सकता है। इसकी ऑपोजिट साइड पे एक ये पॉकेट है, इसमें आप कुछ भी रख सकते हैं, चेंज ऑफ क्लोथ्स रख सकते हैं, टॉयज़ रख सकते हैं। हम इसमें अपना बोबा रैप रखते हैं और इस बोबा रैप का रिव्यू मैं बना चुकी हूँ, वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब इसके ओवरऑल लुक की बात कर लेते हैं तो आई पर्सनली फ़ील कि ये बहुत ज़्यादा देखने में खूबसूरत नहीं है। आप जब क्रिब लेते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है, आप उसको अपने पसंद के मुताबिक कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं, कस्टम मेड बनवा सकते हैं, या जो बाज़ार में अवेलेबल होते हैं वुडन क्रिब्स वो इससे देखने में एटलीस्ट मुझे बेहतर लगते हैं। और ये कि इसका साइज़ जो है वो छोटा है as compare to a crib, तो आपका बच्चा इसको बहुत जल्दी आउटग्रो कर जाएगा। बहुत सोया इसमें आपका बच्चा तो दो साल से ज़्यादा वो शायद ना सो पाए। अच्छा, वेट लिमिट की भी मैं आपको बात बता दूं कि आप इसमें तीस पाउंड से हैवी बच्चा इसमें आप नहीं सुला सकते, तो अगेन वो बहुत जल्दी आउटग्रो कर जाएगा साइज़ में क्योंकि ये छोटा है। लेकिन ये फिर इसकी एक अच्छी बात भी है, अगर आप का छोटा कमरा है और आप इसको अपने कमरे में रखना चाह रहे हैं, आप चाह रहे हैं कि कोई इस तरह का बेड हो जो कम स्पेस ले, तो ये उसके लिए फिर एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। तो पैक एंड प्लेस उस वक्त परफेक्ट हैं अगर आप अपने बच्चे के लिए एक टेम्प्रेरी सोल्यूशन चाह रहे हैं, या आप एक ऐसा बेड चाह रहे हैं जो पोर्टेबल हो, जो आप इजीली पैक करके स्टोर कर दें, या आप बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हैं और आप ऐसा बेड चाह रहे हैं जिसके साथ आप ट्रैवल कर सकें, जो बजट फ्रेंडली हो, जो छोटा हो साइज़ में, जो कम स्पेस ले, इतना ज़्यादा बल्कि ना हो, तो पैक एंड प्लेस आपके लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। आप अगर अपने बच्चे को उसके अपने कमरे में मूव करना चाह रहे हैं तो I would suggest कि आप एक पैक एंड प्ले लें और जब आपका बच्चा उसको आउटग्रो कर जाए आप फिर उसके लिए एक टॉडलर बेड बनवा लें, which is exactly what we are doing. और हम अपने बच्चे की नर्सरी का एक फुल टूर देंगे, तो make sure you are subscribed ताकि आप वो वीडियो मिस ना करें। So I hope that you found this video helpful and it helped you in your buying decision. Please follow me on Instagram and Facebook and don't forget to subscribe to my YouTube channel. और अगर इस वीडियो से आपकी हेल्प हुई है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं and I shall be back soon.